नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम लोग Reliance Trends में शॉपिंग कैसे करेंगे हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम लोग को MobilePe VENDOR में जाना है, लेकिन इन सारे कामों को करने से पहले हम अगर इस चीज़ से आश्वस्त नहीं है कि हमारा बिल अमाउंट कितने का होगा तो थोड़ा हम लोग इंतज़ार भी कर लें और जब हम लोग का फाइनल बिल बन जाए तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग काम अपना करेंगे। दोस्तों हम लोग आज Reliance Trends में कैसे शॉपिंग करेंगे उसकी जानकारी ले रहे हैं। दोस्तों हम लोगों को करना क्या है, जब बिल बन जाए और बिल अमाउंट हम एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं कि सैंतीस सौ रुपये का बिल मेरा बना। अब उस सैंतीस सौ रुपये का पेमेंट हम लोग कैसे करेंगे उसकी जानकारी हम लोग यहाँ पे लेंगे। दोस्तों हम लोग सबसे पहले अपना एप्लीकेशन खोल करके MobilePe VENDOR वाले ऑप्शन में जाएंगे। इस ऑप्शन में सेकंड नंबर पे पे टू VENDOR है, पे टू VENDOR को हम लोग क्लिक करेंगे। दोस्तों इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑफलाइन और ऑनलाइन दो तरीके का आपको VENDOR दिखता है। दोस्तों जो भी सबसे ऊपर में रिसेंट ट्रांजैक्शन आपको दिखाएगा, ये रिसेंट ट्रांजैक्शन जो है ये सारे ट्रांजैक्शन आपको इस तरीके से दिखेंगे। दोस्तों जो भी हमने अभी तक वाउचर परचेज करा या किसी भी VENDOR को हमने पेमेंट करा, ये सारा डिटेलिंग यहाँ पे दिखाता है रिसेंट ट्रांजैक्शन में। इसके बाद यहाँ पे ऑफलाइन को हम लोग टच करेंगे। ऑफलाइन को टच करते ही हमें चूँकि ट्रेंड्स में करना है शॉपिंग, तो हम लोग ट्रेंड्स को यहाँ पे क्लिक करके सर्च कर लेंगे। सबसे ऊपर Apparels and Accessories में Reliance Trends भी आ रहा है। इसको और भी तरीके हैं दोस्तों जिससे हम लोग सर्च कर सकते हैं, उसके लिए मोर फिल्टर लगा हुआ है, आप उसके माध्यम से भी आप कर सकते हैं कि अपैरल्स में हमको कुछ एक्सेस, Apparels and Accessories के किसी ब्रांड में जाकर के शॉपिंग करनी है तो कौन-कौन से आते हैं आप देख सकते हैं। बट चूँकि हमारा यहाँ पे क्लियर है कि हमें ट्रेंड्स में ही शॉपिंग करनी है तो हम लोग ट्रेंड्स ही क्लिक करके सर्च कर रहे हैं। दोस्तों हमें इसे सैंतीस सौ का पेमेंट मान लिया देना है। अभी सैंतीस सौ का पेमेंट देने के लिए हम यहाँ पे प्रोसीड बटन को दबाएंगे। दोस्तों यहाँ पे क्लियर लिख रहा है आपको इंटर पेमेंट सैंतीस सौ, हमने सैंतीस सौ का पेमेंट यहाँ पे इंटर किया है। अवेलेबल पेमेंट कोड जो है पैंतीस सौ का, यानी कि एक पेमेंट आईडी हमारा यहाँ पे जनरेट होगा। और दो सौ रुपये का जो बैलेंस अमाउंट दिख रहा है ये directly pay to the Reliance Trends, यानी कि Reliance Trends के बिल काउंटर पे हमें अलग से दो सौ रुपये पेड करने होंगे। और जो पेमेंट आईडी हमारा क्रिएट होगा पैंतीस सौ का, उस पैंतीस सौ का हमें पेमेंट आईडी सामने वाले को दिखाना होता है। दोस्तों हम यहाँ से प्रोसीड करेंगे और इस पैसे को जो पैंतीस सौ हमारा यहाँ पे डिडक्शन होगा हम उसे वॉलेट में डालेंगे।
दोस्तों, इससे सबसे पहले हम लोगों को बिलिंग अमाउंट जितने का भी होता है, हम लोग बिल अमाउंट उतने अमाउंट का हम लोग अपने वॉलेट में टॉपअप कर लेंगे। दोस्तों, जब इसे क्लिक करेंगे तब आपका यहाँ से पिन पूछेगा। चूँकि अभी इनसफिशियंट फंड है, लेकिन चूँकि हमारा जब बिल जनरेट होता है दोस्तों, तो इस तरीके से हमारा बिल जनरेट दिखेगा। और इस बिल को हम लोगों को देखने के लिए हम लोगों को करना क्या है, हम लोग अगेन MobilePe VENDOR वाले ऑप्शन में जाएंगे, पे टू VENDOR क्लिक करेंगे, वहाँ पे रिसेंट ट्रांजैक्शन में आपको दिखेगा। यहाँ पे पैंतीस सौ में आपका तीन हज़ार और पाँच सौ दो वाउचर क्रिएट हुए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये जो पेमेंट कोड है, यही पेमेंट कोड हम लोगों को बिलिंग काउंटर पे देना है। दोस्तों, इस माध्यम से हमारा पैंतीस सौ का पेमेंट तो इससे हो गया, बट जो बचा जो दो सौ रुपये का और जो हमें पेमेंट देना था उसे हम लोग MobilePe कार्ड से भी दे सकते हैं। दोस्तों, इस पैंतीस सौ के पेमेंट पे COMMISSION कितना बनता है Reliance Trends के मामले में, हम लोग इसकी चर्चा कर रहे हैं। अब चूंकि हम एक कैलकुलेशन के पार्ट पे जाएंगे तो आपको दिखाता हूं दोस्तों, यहाँ पे हमारा कैलकुलेटर ओपन हो गया। पैंतीस सौ रुपये का ट्रांजैक्शन किए और इस पे Reliance Trends के तरफ से कंपनी को साढ़े बारह परसेंट का COMMISSION जनरेट हुआ, जो कि चार सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे COMMISSION के तौर पे कंपनी को बने। इस बने हुए अमाउंट में सबसे पहले गवर्नमेंट का जो टैक्स का पार्ट है, उस टैक्स के पार्ट को हम लोग हटाएंगे दोस्तों। और टैक्स का पार्ट जो है वन पॉइंट सॉरी अगेन दिखा रहा हूँ, पैंतीस सौ गुना साढ़े बारह परसेंट हम लोग निकाल लिए, ये अमाउंट बना। इस अमाउंट में हम लोग टैक्स हटाने के बाद इतना अमाउंट कंपनी के पास कंपनी के पास बच गया। इस हिस्से में दोनों को पैसे जाने हैं, यूजर को भी जाने हैं और कंपनी को भी रखना है। दोस्तों, इसमें से 25% कंपनी लेकर के जाएगी और इसी का 75% हिस्सेदारी कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करेगी। दोस्तों, ये 75% का जो हिस्सा है ये दो सौ अठहत्तर रुपये सात पैसा होता है। आप देख रहे हैं कि दो सौ अठहत्तर रुपये सात पैसे जो ये COMMISSION डिस्ट्रीब्यूट होना है, इसका 51% दैट मीन्स एक सौ इकतालीस रुपये बेरासी पैसे यानी कि यूजर को आने चाहिए। दोस्तों, ये एक सौ इकतालीस रुपये बेरासी पैसा जो आया, ये किस तरीके से आया, यहाँ पे आप देख सकते हैं, देख सकते हैं एक सौ इकतालीस रुपया तिरासी पैसा बना हुआ दिख रहा है। दोस्तों, वाकई ये अचंभित करने वाला इनकम है और ये इमीडिएट हमारा COMMISSION प्रोवाइड करता है। आप देख सकते हैं चार नवंबर 2024 को आठ बज के चौबीस मिनट में ये ट्रांजैक्शन हुए जिस पे ये कमीशन आए हैं। ट्रांजैक्शन कितने बजे हुए इसमें आपको यहाँ पे टाइम दिखा रहा होगा आठ बज के चौबीस मिनट। दोस्तों सोच के देखें, आठ बज के चौबीस मिनट संतावन सेकंड में हमारा मैं पेमेंट आईडी जनरेट होता है और आठ बज के चौबीस मिनट इसमें सेकंड नहीं लिखा हुआ, बट आप सोच लें कि संतावन के बाद मात्र तीन सेकंड बाद आठ चौबीस से पच्चीस हो जाता, यानी कि ये रियल टाइम में हमारा ये काम करता और इस तरीके से दोस्तों हमारे कमीशन जनरेट होते हैं। दोस्तों ये सिर्फ Reliance Trends का ही हम लोगों के पास नहीं है मामला, ऐसे तमाम जितने भी एप्लीकेशंस के अंदर अभी वेंडर इनबिल्ट हुए हैं, इन सारे वेंडर के ऊपर कमीशन इतने बड़े-बड़े हैं और लोगों के पास जब आ रहे हैं कमीशन तो उनको अब मन के अंदर ये उद्वेलित कर रहा उन्हें बार-बार कि भाई मुझे तो MobilePe करना चाहिए। आपको क्या लगता है कि आप MobilePe से वंचित रहना चाहते हैं? दोस्तों अभी समय है, आप सीखेंगे तभी आप अपने जानने पहचानने वाले लोगों को सिखाएंगे, जिससे आपके टीम का पर्सनल ग्रोथ होगा और टीम के पर्सनल ग्रोथ होने की वजह से आपकी सीयूजी बढ़ेगी और सीयूजी जब बढ़ेगा तो ऑटोमेटिक दोस्तों आपके पास बड़ा इनकम आ रहा होगा। आप सोच के देखें, चूँकि दोस्तों हम लोग सिर्फ एक ही चीज़ सोच रहे हैं कि अगर ये दस हज़ार लोगों का भी अगर आपका ग्रुप खड़ा हो गया, लेकिन इस दस हज़ार की भी टीम बनाने के लिए आपको थोड़ी सी तो जद्दोजहद करनी पड़ेगी। दोस्तों अभी आप सोच के देखें, क्या दिखाना चाह रहा हूं, ये जो दो सौ अठहत्तर रुपये नौ पैसे हैं, इसका पाँच परसेंट ऊपर के पाँच लोगों को गए होंगे। दो सौ अठहत्तर रुपये नौ पैसे का पाँच परसेंट अगर बात करें तो चौदह रुपये एक व्यक्ति, जो कि सिर्फ पैंतीस सौ की खरीदारी करते हैं और आपको एक व्यक्ति चौदह सौ रुपया दे, चौदह रुपया दे करके जा रहा है। अगर ऐसी ऐसी टीम आपने दस हज़ार लोगों का बना दिया जो पैंतीस सौ की शॉपिंग ऐसे जगहों पे जाके कर रहे हैं, तो आपकी अर्निंग लाख रुपए से ऊपर की आने वाली है। दोस्तों आप जो देख रहे हैं यहाँ पे फिगर, वाकई ये मुमकिन है MobilePe के माध्यम से। दोस्तों MobilePe का सिंपल संदेश है कि आपको कोई भी हम एक्स्ट्रा खर्च करने के लिए नहीं बोल रहे हैं, जो आप खर्च कर रहे हैं उस खर्च के माध्यम को सिर्फ बदलना है दोस्तों। अगर आपने माध्यम बदला तो वाकई आपकी अर्निंग इतनी बड़ी होगी, इतनी बड़ी होगी जिसका आपने अभी तक अंदाज नहीं लगाया होगा। दोस्तों मैं यही चाहूँगा कि अब आप धीरे-धीरे अपने आप को सिखाएं और सीखते हुए अपने लोगों को भी सिखाते चलें ताकि फ़ायदा सभी लोग उठा सकें। दोस्तों, ये पहली ऐसी कंपनी है जिसे हम लोग यूज कर रहे हैं। बाकी जितनी कंपनियां थी उन कंपनियों ने हमारा यूज किया है। अब इस बात को अगर समझना होगा तो आप समझ जाएंगे, चूँकि लाइन छोटी है लेकिन बात बहुत गहरी है। दोस्तों, इसी के साथ मैं इस वीडियो का भी समापन करूंगा और ये ट्रेंड्स का है। इसी तरीके से आप कई वेंडर्स का आप यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे आप ले कर करके आप उसे ट्रायल लें, बहुत अच्छी, बहुत अच्छा अनुभव आपको आएगा और जो कमीशन आएगा वो आपको मोटिवेट करेगा। चूँकि हम लोग कहते हैं दोस्तों, money is the best motivator. अगर पैसे आएंगे तो आप ऑटोमेटिक मोटिवेट होंगे। दोस्तों, ये जो पैसा अभी आप देखें दो सौ अठहत्तर रुपये नौ पैसे, इस डिस्ट्रीब्यूशन कमीशन का दस परसेंट एफ एस सी को भी जाना है। अगर हम जिस डिस्ट्रिक्ट का एफएससी लेते हैं उस डिस्ट्रिक्ट में अगर दस हज़ार लोग भी अगर ऐसे खर्चे कर लिए तो ये एफएससी की कमाई आने वाली है दो लाख अठहत्तर हज़ार नब्बे रुपये। दोस्तों देख सकते हैं, सारी चीज़ें आपके सामने स्पष्ट है और ये पूरा गणितीय कैलकुलेशन है। इसे सोचे, समझे, विचार करें। एडवाइजर भी बन करके आप बहुत अच्छी अर्निंग बना सकते हैं। ऐसे तमाम चीज़ों पे कंपनी एक अलग से कमीशन देने का काम करेगी। दोस्तों thank you, thank you all दोस्तों।